नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पर आप हमारे हाथ में देख रहे हैं, एक तरफ है Redmi का Note 8 और दूसरी तरफ है हमारे पास Realme का C3। और इस वीडियो के अंदर हम दोनों को ही कंपेयर कराने वाले हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये नाइंसाफ़ी क्यों हो रही है realme C3 के साथ, क्योंकि यहाँ पर जो कॉन्फ़िगरेशन है वो इससे काफ़ी ज़्यादा अलग है। जो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है वो तो इसको दूर तक भी नहीं छू पाता है, लेकिन इसकी कंपेरिजन की एक वजह है। बहुत सारे लोग जानते भी हैं इसके बारे में और दोस्तों हमारे व्यूअर्स के कमेंट भी आए हैं इसको लेकर, इसीलिए मैंने सोचा कि इस पर एक कंपैरिजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको लगता है कि इसमें ऐसी कौन सी चीज़ है जो कि आपस में कंपेयर हो सकती है, क्योंकि कैमरा के मामले में ये आपस में एकदम सेट नहीं बैठते, डिस्प्ले के मामले में आपस में सेट नहीं बैठते, तो आखिर ऐसी कौन सी वजह है जिसकी वजह से ये कंपैरिजन मैं करा रहा हूँ, तो आप ये बात हमें कमेंट करके बता सकते हैं। लेकिन फिलहाल यहाँ पर हम लोग एक बेसिक कंपैरिजन देखेंगे और सबसे आखिरी में बात करेंगे कि इन दोनों में से कौन सा फोन आपके लिए बेटर रहेगा। एक बार फटाफट मैं ओवरव्यू दे देता हूँ यहाँ पर इनकी कीमत का। जनरली मैं कीमत के बारे में बात नहीं करता हूँ, लेकिन यहाँ पर ये थोड़ा सा अनबेस्ड कंपैरिजन है, तो इसलिए एक बा-, एक बार थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में देख लेते हैं। हालांकि जो आपको अपडेटेड डिटेल्स है इनकी जो है कीमत के बारे में वो तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही देखने को मिलेंगी, लेकिन मैं बता देता हूँ कि ये लगभग आपका दस हज़ार के आसपास पड़ेगा। अगर आप इसे डिस्काउंट में लेते हैं तो हो सकता है ये आपको नौ हज़ार का भी पड़ जाए बैंक वगैरह से अगर आप डिस्काउंट लगवाते हैं। और दोस्तों इसकी कीमत लगभग आपको छ-, साढ़े छः हज़ार के आसपास से पड़ना शुरू होती है अगर आप इसके लोअर वेरिएंट्स लेते हैं, और लगभग ये आपको आठ हज़ार रुपये के आसपास तक का देखने को मिल जाता है हाईएस्ट वैल्यू पर। और आप चाहें तो इसमें बैंक डिस्काउंट लगा सकते हैं या फिर काफ़ी सारे जुगाड़ होते हैं जिससे इसकी कीमत और भी ज़्यादा कम हो जाएगी। तो एक कीमत में काफ़ी बड़ा डिफरेंसेस हैं और देखा जाए तो वैसे ही कंपैरिजन बनता नहीं है, लेकिन एक छोटा सा पॉइंट है जिसकी वजह से मैं यहाँ पर इन दोनों को आमने सामने ला रहा हूँ। तो फटाफट कराते हैं दोनों ही बॉक्सेस को ओपन और देखते हैं क्या खास रहता है इन दोनों ही बॉक्सेस में आपके लिए। तो दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आप हमारे सामने बॉक्स देख रहे हैं redmi note 8 का और साथ ही साथ है realme 3। हालांकि थोड़ी सी नाइंसाफ़ी यहाँ पर हो रही है, बट अगर सबसे पहले बॉक्स की पैकिंग की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ बेसिक सी डिटेल वगैरह देखने को मिल जाएंगी। जैसे कि यहाँ पर आपको मिल जाता है 48 मेगापिक्सल के क्वाड कैमरा, 18 वाट की फास्ट चार्जिंग, चार हज़ार एम एच की बैटरी, क्वालकॉम 665 प्रोसेसर और साथ ही साथ गोरिल्ला ग्लास 5 की आपको कॉर्निंग देखने को मिलेगी। साथ ही अगर हम बात करते हैं realme C3 की, तो यहाँ पर Realme की जो ट्रेडिशनल पैकिंग आ रही थी वही सब कुछ आपको देखने को मिला है। बॉक्स के ऊपर आपको कुछ बेसिक सी डिटेल वगैरह दिख जाएंगी। यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है, 6.5 इंचेस की आपको मिनी ड्रॉप नॉच डिस्प्ले देखने को मिलती है, हीलियो का जी सेवेंटी प्रोसेसर होने वाला है और साथ ही साथ ए आई डुअल कैमरा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर फटाफट दोनों को ही ओपन करते हैं। हालांकि मैंने इनको पहले से ही ओपन करा लिया था। तो यहाँ पर देखते हैं कि बॉक्स के अंदर आपको क्या-क्या मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हालांकि एक ज़मीन आसमान का अंतर होने वाला है दोनों की एसेसरीज में ही, लेकिन यहाँ पर हम लोग डिटेल से बात करेंगे इन दोनों ही फोन्स के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको ये अलग से सेक्शन मिल जाता है। इस सेक्शन को अगर हम ओपन करेंगे तो सबसे अंदर आपको जो है मिल जाती है ये सिम इजेक्टर पिन और साथ ही साथ ये कुछ बेसिक सा पेपर वर्क और ये मिल जाता है आपको केस कवर।
तो दोस्तों केस कवर को निकाल लेते हैं बाहर, देखना ये होगा कि क्वालिटी इसकी कैसी रहती है। तो केस कवर की अगर क्वालिटी की अगर बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आपको एवरेज क्वालिटी का कवर देखने को मिल जाता है। बहुत ज़्यादा तारीफ तो यहाँ पर नहीं करेंगे, बट फिर भी यहाँ पर आपका जो है फ़ोन इसके साथ प्रोटेक्ट रहेगा। तो फिलहाल इसको साइड में रख लेते हैं, देखते हैं रियलमी के अंदर आपको क्या क्या मिलता है। तो दोस्तों इसका सेक्शन तो काफ़ी ज़्यादा पतला है, तो अंतर यहाँ पर यहीं से आना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों ये ओपन कर लेते हैं इस सेक्शन को। तो यहाँ पर आपको एक छोटी सी सिम इजेक्टर पिन देखने को मिल जाती है और साथ ही साथ ये कुछ छोटा सा पेपर वर्क वगैरह देखने को मिलता है। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर इस पतले से सेक्शन में सिर्फ पेपर वर्क ही देखने को मिला है, यानी कि कवर यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो फोन को निकाल लेते हैं बाहर, लेकिन फिलहाल इनको जो है निकाल कर साइड में रखेंगे क्योंकि बात करनी होगी सबसे पहले यहाँ पर इनकी एसेसरीज के बारे में। तो दोस्तों फ़ोन का लुक तो आप देख ही रहे होंगे, यहाँ पर रियलमी का काफ़ी ज़्यादा कातिलाना टाइप का रहता है। लेकिन फिलहाल अभी हम लोग बात करते हैं दोनों की एसेसरीज के बारे में कि भाई एसेसरीज क्या क्या मिल जाती है। तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं यहाँ पर आपको ये छोटी सी केबल देखने को मिलती है। तो देखना ये होगा कि ये रहती है आपकी टाइप सी केबल। साथ ही साथ यहाँ पर रियलमी की अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको माइक्रो यूएसबी केबल देखने को मिल जाती है। क्वालिटी के बारे में यही कहेंगे कि दोनों की ही बेहतरीन रहती हैं, यानी कि एसेसरीज में समझौता किसी तरीके का नहीं किया गया है। लेकिन यहाँ पर पावर एडॉप्टर की अगर बात करी जाए तो हो सकता है यहाँ पर आपको थोड़े से डिफरेंसेस देखने को मिल जाएं। यहाँ पर आपको जो आउटपुट रेटिंग में डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं वो रहता है five volt three ampere, nine volt two ampere और twelve volt one point five ampere की आउटपुट रेटिंग। वही दोस्तों रियलमी में आपको जो है फाइव वोल्ट टू एम्पियर की आउटपुट रेटिंग देखने को मिल जाती है। तो कुल मिला के ये दोनों ही चार्जर में एक बड़ा डिफरेंसेस ये आ जाते हैं कि दोस्तों ये आपका एक तरीके से स्टैंडर्ड चार्जर होता है, लेकिन यहाँ पर ये आपका एक तरीके से फास्ट चार्जर हो जाता है। तो दोस्तों एसेसरीज आपने यहाँ से देख ली होंगी। आप फटाफट इन सारे सामान को साइड में करते हैं, बात करते हैं इस फोन के बारे में डिटेल से। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने दोनों ही फ़ोन को सेटअप करा लिया है। अगर आप सबसे पहले यहाँ पर इनकी डिस्प्ले को देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर आपको एक बड़ा अंतर देखने को मिलता है। सबसे पहले अगर हम redmi note 8 की बात करते हैं तो यहाँ पर जो आपको डिस्प्ले देखने को मिलती है वो रहती है आपके 6.30 इंचेस की। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको आईपीएस पैनल मिल जाता है और ये पैनल फुल एचडी प्लस के रेजोल्यूशन के साथ आता है। लेकिन यहाँ पर realme C3 की अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर जो आपको डिस्प्ले देखने को मिलती है वो रहती है आपकी 6.25 इंचेस की। साथ ही साथ दोस्तों ये आईपीएस पैनल यहाँ पर भी रहेगा, लेकिन यहाँ पर आपको जो है एच डी प्लस का रेजोल्यूशन देखने को मिलता है, यानी कि नोट 8 में आपको फुल एच डी प्लस मिल जाता है और यहाँ पर आपको एच डी प्लस देखने को मिलता है। तो कहीं ना कहीं क्वालिटी में तो अंतर एकदम साफ होने वाला है। लेकिन साइज की अगर आप बात करेंगे तो ये साइज आपको साफ साफ दिखाई भी देगा ऊपर की तरफ से। तो दोस्तों साइज अगर आपको बड़ी डिस्प्ले चाहिए हो तो, तो आप जो है Realme C3 ट्राई करके देख सकते हैं। यहाँ पर एक्चुअली में गेमिंग वगैरह का मजा थोड़ा सा अच्छे से आने वाला है। वहीं दोस्तों ऊपर की तरफ आपको जो है यहाँ पर सेल्फी कैमरास देखने को मिल जाएंगे, जहां पर भी आपको अंतर देखने को मिलेगा। चूंकि नोट 8 में आपको जो है 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर आपको C3 में 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा, यानी जमीन और आसमान का अंतर यहाँ पर होना तो एकदम तय है। वहीं हम लोग फटाफट बात करते हैं इनके फिजिकल ओवरव्यू की कि भाई कैसे रहते हैं ये देखने में। तो फटाफट इन्हें निकाल लेते हैं बाहर। आप देख सकते हैं साइड की तरफ आपको जो है नोट 8 में वॉल्यूम रॉकर्स और साथ में पावर बटन देखने को मिल रही होगी, लेकिन C3 में आपको सिर्फ यहाँ पर पावर बटन दे रखी होती है। अपर सेक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपको एक छोटा सा अंतर देखने को मिल जाएगा। नोट 8 में आपको जो है सेकेंडरी माइक देखने को मिल जाता है नॉइस कैंसिलेशन के लिए, साथ ही साथ आपको आईआर सेंसर भी देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर Realme में ऐसी कोई भी व्यवस्था फिलहाल नहीं है। दूसरी तरफ की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर Realme में आपके जो है वॉल्यूम रॉकर्स रहते हैं, साथ ही साथ दोनों में ही आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट देखने को मिल जाते हैं। नीचे की तरफ अगर हम लोग चले और देखें भाई क्या क्या मिल जाता है नीचे की तरफ, तो यहाँ पर भी आपको एक छोटा सा अंतर देखने को मिलेगा, चूंकि यहाँ पर आपको ऑडियो जैक, माइक और स्पीकर ग्रिल तो दोनों में देखने को मिलती है, लेकिन कहीं ना कहीं Redmi में आपको टाइप सी और साथ में Realme में आपको जो है माइक्रो यूएसबी पोर्ट देखने को मिलता है, जो कि कहीं ना कहीं इनकी चार्जिंग कैपेसिटी को थोड़ा सा कहीं ना कहीं प्रभावित करेगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करते हैं इनके बैक सेक्शन के बारे में, जो कि काफी ज्यादा कूल से लग रहे हैं। तो यहाँ पर बैक सेक्शन को मैं यहाँ पर रख देता हूँ उनको, फिर आप ताकि देख पाए यहाँ पर ध्यान से। तो यहाँ पर बैक सेक्शन में आपको एक बड़ा अंतर देखने को मिल जाएगा, जो कि इनके कैमरा सेटअप में रहता है। सबसे पहले अगर हम कैमरा की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर दोनों में ही आपको लंबाई में देखने को मिल जाते हैं, लेकिन कैमरा स्ट्रेंथ में आपको एक बड़ा अंतर देखने को मिलेगा, क्योंकि नोट 8 आपको 48 plus 8 plus 2 plus 2 megapixel के कैमरास देता है, वहीं Realme में आपको डुअल कैमरास देखने को मिल जाएंगे, जो कि आपकी 12 प्लस 2 मेगापिक्सल के रहेंगे। नीचे की तरफ दोनों में ही ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। Redmi में आपको जो है फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, लेकिन Realme में ये सुविधा आपको नहीं दे रखी गई है। तो कुल मिला के अंतर तो बहुत ही ज़्यादा है, यहाँ पर प्राइस में भी अंतर है तो फीचर्स में भी अंतर एकदम बिल्कुल लाजमी था। तो अब चलते हैं बात करते हैं जाकर इनकी भाई सेटिंग में कि भाई क्या कॉन्फ़िगरेशन रहती है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने दोनों की ही सेटिंग ओपन कर ली है। चलते हैं अबाउट फ़ोन में कि भाई अबाउट फ़ोन में क्या क्या डिटेल वगैरह आपको दे रखी गई होंगी। तो दोस्तों यहाँ पर ये रहते हैं दोनों के अबाउट फ़ोन। आप देख सकते हैं स्क्रीन में कोई बहुत बड़ा अंतर आपको अभी हो सकता है ना समझ में आए, लेकिन वैसे तो एक अंतर तो रहता ही है। तो दोस्तों यहाँ पर अबाउट फ़ोन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले आपको डिवाइस वगैरह की डिटेल वगैरह दे रखी है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो अभी नोट 8 में वर्जन देखने को मिलेगा वो 9 पाई देखने को मिलेगा, लेकिन फिलहाल इसके अपडेट वर्जन आ गए होंगे। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको एंड्रॉइड 10 देखने को मिल जाता है C3 में, तो ये एक छोटा सा अंतर रहता है। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं यहाँ पर सिक्योरिटी पैचेस में भी आपको एक अंतर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ये आपकी मार्च के हिसाब से अपडेट रहते हैं, लेकिन C3 में ये आपके अप्रैल के हिसाब से अपडेट देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ प्रोसेसर की बात करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको नोट 8 में स्नैपड्रैगन 665 प्रोसेसर देखने को मिलता है, लेकिन Realme में आपको हीलियो का G70 processor देखने को मिलेगा। दोस्तों इस फोन के जान यहाँ पर इसका प्रोसेसर ही होता है, तो एक बार हम लोग जब इसका गेमिंग टेस्ट करके देखेंगे आगे आने वाली वीडियोस में, तब देखेंगे कि भाई गेमिंग के लिए जैसा कि कहा जाता है कि C3 बना है, तो चेक करके देखेंगे इस चीज़ को कि भाई कहाँ पे इसकी कॉन्फ़िगरेशन स्टैंड करती है गेमिंग में। तो फिलहाल अभी हम लोग बात करते हैं यहाँ पर कैमरा की, और देखना ये होगा कि भाई कैमरा कैसा रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने दोनों के ही कैमरास को ओपन कर लिए हैं। अब यहाँ पर हम लोग नॉर्मल मोड पर फोटो खींचते हैं, हालांकि बहुत ज़्यादा अंतर होने वाला है यहाँ पर कैमरा क्वालिटी में, लेकिन फिलहाल देखना ये होगा कि भाई कहाँ पर स्टैंड करते हैं ये नॉर्मल मोड पर। तो दोस्तों सामने एक फ्लावर पॉट टाइप का रखा है, तो इसकी जो है फोटो को कर लेते हैं क्लिक, और दोस्तों कोशिश यही कर रहे हैं कि भाई जो एंगल हो हमारा लगभग लगभग इक्वल हो, ताकि किसी तरीके का कोई डाउट आपके मन में ना आए। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने दोनों ही नॉर्मल मोड से जो है क्लिक कर लिया है और जैसा कि आपको पता है कि नोट 8 में जो है आपको मिल जाता है 48 मेगापिक्सल का अलग से सेंसर। तो उसकी बात मैं यहाँ पर इसलिए नहीं कर पाऊँगा क्योंकि यहाँ पर रियलमी में ऐसा कोई भी ऑप्शन आपको नहीं दे रखा होता है। तो आप देख सकते हैं एक बहुत बड़ा अंतर मिल जाता है आपको नॉर्मल मोड पर। तो अगर आप इस चीज़ को देख पा रहे होंगे तो काफ़ी बड़ा अंतर आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर इनकी क्वालिटी में। तो उम्मीद है यहाँ पर आपको कैमरा के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि किसकी जूमिंग क्वालिटी ज़्यादा बेहतर रहती है या फिर किसकी नहीं। हालांकि अगर हम realme C3 की बात करें तो कोई उतना ज़्यादा बुरा नहीं रहता है, लेकिन कहीं ना कहीं नोट 8 के सामने थोड़ी सी क्वालिटी तो नीचे चल ही जाती है। अब हम लोग बात करते हैं जाकर भाई देखते हैं कि भाई क्या रहती है इसकी 48 मेगापिक्सल पर परफॉर्मेंस। हालांकि कोई कंपैरिजन बनता नहीं है पर बट फिर भी मैं एक बार आपको करके दिखाई देता हूं ताकि आप इस चीज़ को देख लें कि भाई आपका जो नोट 8 है वो कहां तक की परफॉर्मेंस आपको दे सकता है। दोस्तों यहाँ पर जो आपकी बेस्ट क्वालिटी रहती है realme C3 में वो यही रहती है, लेकिन अगर हम नोट 8 की बात करें तो यहाँ पर आपको जूमिंग क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी मिल जाएगी। तो ये चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं, बहुत अच्छे से समझ सकते हैं कि आपको कैमरा कॉन्फ़िगरेशन किस स्तर की देखने को मिल रही है C3 में। तो लेकिन यहाँ पर मैं जैसा कि आपको मैं बता चुका हूँ कि यहाँ पर जो मेन कंपैरिजन बनता है वो प्रोसेसर को लेकर बनता है। तो ऐसे में हम लोग जो है प्रोसेसर के हिसाब से इसको अगर हम लोग देखें तो हो सकता है आपको कुछ और आपकी राय हो इस पर, लेकिन कैमरा के हिसाब से तो एकदम क्लियर कट है कि कौन ज़्यादा बेहतर है। तो बताने की ज़रूरत नहीं है, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको किसको किसके कैमरा ज़्यादा पसंद आए हैं। लेकिन फिलहाल अभी सेल्फी कैमरा की और एक बार बात कर लेते हैं कि भाई सेल्फी के मामले में परफॉर्मेंस कहाँ रहती है, क्योंकि रियलमी के सेल्फी कैमरास काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होते हैं। ऐसे में सेल्फी कैमरा की परफॉर्मेंस तो एक बार रियलमी की कंपेयर कराना बनता ही है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं फटाफट जो है एक बार फोकस कर लेता हूँ खुद के ऊपर और करता हूँ एक सेल्फी को क्लिक। अब देखना ये होगा कि भाई परफॉर्मेंस कहाँ पर रहती है। आ, दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर redmi note 8 की तो जूमिंग क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा तगड़ी देखने को मिली है। अगर आप यहाँ पर इनकी फ़ोटोज़ को देखेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेंगी। लेकिन अगर हम यहाँ पर पॉइंट डालते हैं सेल्फी कैमरा में कलर कॉन्ट्रास्ट वगैरह का, तो realme C3 भी आपकी कोई बहुत ख़राब परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है, काफ़ी ज़्यादा टक्कर का मुकाबला रहता है। आप देखेंगे तो हो सकता है आपको कलर जो है रियलमी के ही ज़्यादा पसंद आ जाए। तो ये एक अंतर आपको देखना होगा, चूँकि मैं जूमिंग जूम करके जो है इसको अगल बगल लगाता हूँ ताकि आप इस चीज़ को और अच्छे अच्छे से समझ पाएँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अंतर तो रहता ही है, लेकिन अगर आप देखेंगे यहाँ पर कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें अगर आप आपको क्लियर हो रही होंगी तो आप देख सकते हैं कि कॉन्फ़िगरेशन कहाँ तक रहती हैं। तो इस चीज़ को अगर आप समझेंगे तो आप समझ जाएंगे कि कौन ज़्यादा बेहतर है या फिर अपनी पसंद भी होती है।
तो उम्मीद है आप इस चीज़ को देखकर अंदाज़ा लगा पा रहे होंगे कि क्या ज़्यादा बेहतर रहता है आपके लिए, आप सोच सकते हैं। लेकिन Realme C3 की परफॉर्मेंस उतनी ज़्यादा वैसी नहीं है जैसा कि आप सोच रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा ठीक ठाक रहेगा यहाँ पर ये भी आपके लिए। तो फिलहाल यहाँ पर फेस लॉक के ऑप्शन आपको दे रखे होते हैं C3 में, तो फिंगरप्रिंट स्कैनर तो आपको दे नहीं रखा है। तो फेस लॉक को एक बार फटाफट कंपेयर करा लेते हैं। तो हाथ में लेते हैं ये फ़ोन और जैसे ही दोस्तों हम अपने पास ऑन करके अपने सामने लाएंगे तो आप देख सकते हैं कि दोनों लगभग लगभग साथ में ओपन हुए हैं। एक बार सेकंड चेक करते हैं और जैसे लाते हैं तो मुझे ऐसा लगता है Realme की परफॉर्मेंस यहाँ पर थोड़ी सी अच्छी रहती है। एक बार फाइनल ट्राई करके देखते हैं तो Realme की परफॉर्मेंस यहाँ पर फेस लॉक के मामले में थोड़ी सी बेहतर आपको लगेगी। तो दोस्तों यहाँ पर फिंगर प्रिंट, प्रिंट के ऑप्शन आपको दे नहीं रखे होते हैं। तो फिलहाल अभी हम लोग इनके कुछ पिक्चर सैंपल्स देखते हैं, उसके बाद बात करते हैं इनमें से कौन सा फ़ोन आपके लिए एकदम बेहतर होगा। तो दोस्तों अब मैं बात करता हूं कि आखिर मैंने ये वीडियो क्यों बनाई है। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि इसमें जो प्रोसेसर दे रखा है वो रहता है स्नैपड्रैगन 665 प्रोसेसर। एक तरीके से आप इसे एवरेज प्रोसेसर कह सकते हैं। हालांकि मैंने इसका PUBG test भी किया है, वहां पर आपने इस चीज़ को बहुत ही बारीकी से देखा होगा कि इसमें PUBG गेम ठीक ठाक तरीके से चल सकता है। लेकिन अगर हम बात करें इसकी, तो इसकी कीमत बहुत ज़्यादा कितनी है, छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार, इससे ज़्यादा नहीं है ये। तो यहाँ पर लोग बता रहे हैं कि भाई इसमें गेमिंग हो जाती है, PUBG अच्छा चलता है, स्मूथ चलता है। तो यहाँ पर आपको दे रखा होता है हीलियो का जी सेवेंटी प्रोसेसर। प्रोसेसर तो अच्छा है, ये बात मानने वाली है। तो यहाँ पर क्या भाई गेमिंग में परफॉर्मेंस इससे बेहतर आपको मिल जाएगी, क्योंकि यहाँ पर आपको वो चीज़ दस ग्यारह हज़ार रुपये देकर मिल रही है, लेकिन यहाँ पर भाई सात आठ हज़ार रुपये देकर मिल रही है, तो फिर कहीं ना कहीं आदमी तो फिर इसको पिक कर लेगा अगर उसे गेम खेलना है, फोटोज़ वगैरह नहीं लेनी है तो। तो ये चीज़ आपको दिमाग में थोड़ी सी रखनी होगी। हालांकि मैं यहाँ पर PUBG का टेस्ट इस वीडियो में नहीं करा रहा हूँ, ये आपको आगे आने वाली वीडियोज़ में मिल जाएगा कि भाई इसकी PUBG में परफॉर्मेंस क्या रहती है, क्योंकि PUBG एक बड़ा गेम है। ऐसे में देखते हैं कि ये कहाँ पर स्टैंड करता है, इस चीज़ को तो समझना ही होगा। तो इसका तो मैंने हालांकि करा दिया, अगर आपको देखना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक्स मिल जाएंगे, लेकिन इसका आप देखे बगैर इसको मत ही उठाइएगा। तो मैं एक, एक छोटा सा कंपैरिजन यहाँ पर मैंने बताया है ताकि मैं आपको जो है जब इसका PUBG test कराऊं तो आप ये चीज़ अच्छे से जज कर पाएँ कि क्या इसकी परफॉर्मेंस यानी कि C3 की परफॉर्मेंस Note 8 से बेहतर बैठेगी। वीडियोस देखिएगा, फिर उसके बाद आप मुझे इसके बारे में बताइएगा। मैं बहुत जल्द लगभग एक से दो दिन बाद आपको ये वीडियो अवेलेबल करा दूंगा, जहां से जाकर आप उसे देख सकते हैं। फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिए। और जो मैंने आपको बताया था शुरुआत में कि एक कंपैरिजन बन रहा है, वो इनके प्रोसेसर, प्रोसेसर को ही लेकर बना था, तो देखना ये होगा कि भाई कहां पर स्टैंड करते हैं। लेकिन फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।